अस्सलाम guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी वीडियो को वायरल करवा सकते हैं, अपनी वीडियोस को YouTube पे में रैंक करवा सकते हैं। दोस्तों ज़्यादातर क्या होता है कि जितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर्स होते हैं वो ज़्यादातर बड़े बड़े ऐप्स का इस्तेमाल करते हैं और वो अच्छे से अच्छे कीवर्ड्स लगा के अपनी वीडियोज़ को रैंक करवा रहे होते हैं और उनकी वीडियो वायरल भी होती है और उनके चैनल में व्यूज़ भी आ रहे होते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि कुछ ऐसे ऐप्स के बारे में जिसके ज़रिए आप अपने कीवर्ड्स को सिलेक्ट कर सकते हैं और बेस्ट टैग्स लगा सकते हैं अपने वीडियोस में। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरा नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है मोहम्मद शाहरुख और आप देख रहे हैं Sharukh tech. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए YouTube से रिलेटेड ऐसी ही वीडियोज़ देखने के लिए। तो दोस्तों मैं उससे पहले आप लोगों को बता देता हूँ कि आज मैं आप लोगों को Vidiq का मुकम्मल ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ। दोस्तों Vidiq ऐसा एक जिसके ज़रिए आप अपने टॉपिक्स भी फाइंड कर सकते हैं। मुझे कोई एक वीडियो बनाया जैसे कि how to complete hundred subscriber in ten days. दोस्तों अगर आप ये कीवर्ड जाके Vidiq में सर्च करेंगे तो वहाँ पे कुछ इस तरीके का आपको बताएगा और वहाँ पे आपको कंपटीशन भी बताएगा। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे साइड में स्क्रीनशॉट देख सकते हैं कंपटीशन कितना है और इसकी सर्चिंग रिजल्ट कितनी है। तो दोस्तों इसके ज़रिए आप अपने कीवर्ड्स भी सेलेक्ट कर सकते हो और इसके ज़रिए आप अपने बेस्ट टैग्स भी लगा सकते हो। सिंपली आप दोस्तों प्ले स्टोर में जाके सर्च करेंगे तो दोस्तों आपको वहाँ पर भी मिल जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पे साइड में स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं आप लोगों को समझा देता हूँ पहले कि कीवर्ड्स किसे कहते हैं और वीडियो रैंक करवाना, वीडियो वायरल करवाना किसे कहते हैं। दोस्तों मान लीजिए मैंने एक वीडियो बनाया और उसमें मैंने एक कीवर्ड लगाया कि how to complete hundred subscriber, how to complete thousand subscriber in ten days, और वो वीडियो मैंने जाके YouTube में सर्च किया या किसी और बंदे ने जाके सर्च किया और टॉप में मेरी वीडियो शो हो रही है, यानी कि सबसे टॉप में मेरी वीडियो दिख रही है Sharukh tech की वीडियो, और उसमें भी टाइटल सामने ये लिखा हुआ आ रहा है कि how to complete thousand subscriber in ten days. तो दोस्तों वो जो बंदा है, जो व्यूवर्स है, वो हमारी वीडियो में क्लिक करेगा तो दोस्तों उसे के हम कहते हैं कि फर्स्ट में वीडियोस को रैंक करवाना और उसके ज़रिए दोस्तों हमारी वीडियो वायरल होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। उससे दोस्तों होता यह है कि जब भी आप किसी की भी टॉपिक फाइंड करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको बड़े यूट्यूबर्स का चैनल दिखाई देता है। इस वजह से दोस्तों दिखाई देता है क्योंकि वो बेस्ट टैग्स और बेस्ट कीवर्ड लगाते हैं Vidiq की मदद से। दोस्तों तो चलिए दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन में चलता हूँ और मैं आपको मुकम्मल डिटेल बताता हूँ कि कैसे आपको इसमें टैग्स फाइंड करना है और आपको कैसे अपने कीवर्ड्स के कीवर्ड्स के हिसाब से टॉपिक फाइंड करना है। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आप लोगों को Vidiq ऐप्स ओपन कर लेना है। दोस्तों आपको सिंपली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और इसके डाउनलोड करने के बाद ये आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आपसे जीमेल की आपकी आईडी मांगेगा और उस जीमेल की आईडी आपको देना है जिससे आप अपना चैनल लॉगिन किए हुए। तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है क्योंकि दोस्तों ये YouTube से वेरीफाइड ऐप्स है और जितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं वो सब इसमें अपनी आईडी लॉगिन करते हैं, तो इससे कोई आपको मसला नहीं होने वाला है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी चैनल के एनालिटिक्स ओपन हो गई है और सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे इसका जो मेन फ़ायदा वो ये है डेली आइडियाज़। दोस्तों सबसे पहले आप जब इसे ऑन करेंगे हर रोज़ 24 घंटे के बाद तो दोस्तों ये आपको तीन टॉपिक फाइंड करके देगा, यानी कि दोस्तों आपका किसी भी कैटेगरी से रिलेटेड चैनल है तो वो आपको उसी कैटेगरी की तीन टॉपिक्स फाइंड करके देगा। तो इससे दोस्तों आपको अपने टॉपिक फाइंड करने में भी मुश्किल नहीं होगी और आप इस इसके ज़रिए आप अपनी टॉपिक को भी फाइंड कर सकते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें अपग्रेड का ऑप्शन आ रहा है। मैं आपको प्रेफर करूँगा इसे अपडेट नहीं करें, इसे अपडेट के बगैर चलाएं। आपको बहुत सारे इसमें कीवर्ड्स और इसमें कंपटीशन वगैरह देखने को मिलते हैं। मैं आपको पूरा तफसील से बताता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑप्टिमाइज़ your video, मेरी पूरे वीडियो की चैनल के एनालिटिक्स ऑन हो गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं कोई सा भी एक वीडियोस को ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने एक वीडियो को ओपन किया और दोस्तों यहाँ से ये मेरा वीडियो का टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैक्स। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आप देख सकते हैं, थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है, टैक्स के बिल्कुल नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये खुद सजेस्ट कर रहा है हमें टैक्स। यानी कि दोस्तों मैंने ओपन कैमरा के ऊपर ट्यूटोरियल में वीडियो बनाया तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि ये उसी ओपन कैमरा से रिलेटेड और भी मुझे टैक्स अपनी तरफ से सजेस्ट कर रहा है कि आप ये वाले टैक्स लगाएं। तो दोस्तों अगर आप इसके टैक्स को लगाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 48.10% यानी कि अगर आप 100 में से 48% यानी कि 48% आपका वीडियो वायरल होने का चांसेस है। तो दोस्तों आपको सिंपल इसमें प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने 500 टैक्स पहले ही से लगाए हुए थे, इसलिए यहाँ पे एरर बता रहा है। तो दोस्तों ये आपको खुद टैक्स का ऑप्शन देगा कि आप खुद से टैक्स लगा सकते हैं। इसके बाद इसका दूसरा सबसे बड़ा फंक्शन ये है कि आप इसमें एसईओ स्कोर, यहाँ से आप अपने वीडियो का स्कोर चेक कर सकते हैं कि आपने वीडियो बिल्कुल सही बनाया है या नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक्शनेबल आइटम यानी कि 48 में से 50% यानी कि 48% तक सही है। और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन बता रहा है, यानी कि हमने बिल्कुल सही tag, tag volume, keyword in title, keyword in description, इस सब कुछ सही लिखा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 4 में से 5, बाकी सब में 5 में से 5, 5 में से 5 है। अब दोस्तों इसके बाद जो हमारा आता है वो आता है चेक लिस्ट। तो दोस्तों आप सिंपल इस चेक लिस्ट में जाएंगे तो यहाँ से आपको ये खुद ही सजेस्ट करेगा कि आपने टाइटल लेंथी बनाया है या टाइटल सही बनाया है। दोस्तों अगर यहाँ पे आपको ग्रीन ऐसा आइकन दिखाई देगा तो आप समझ जाइएगा कि आपने बिल्कुल सही बनाया। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि टाइटल लेंथ यहाँ पे कटम का एक निशान आ रहा है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 88 बता रहा है, यानी कि मैंने टाइटल थोड़ा सा लेंथी बना दिया। आपको 60 डिजिट का रखना है, इससे दोस्तों कोई मसला तो नहीं होने वाला है, बस ये आपको सजेस्टेड करता है कि आप अपने टाइटल को करेक्ट कर लें। अब दोस्तों इसके नीचे आते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन लेंथ। अब यहाँ पे आपको देख दिख रहा होगा कि ग्रीन टिक आ रहा है, यानी कि डिस्क्रिप्शन मैंने बिल्कुल सही लिखा है। अब टैक्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रीन टिक आ रहा है, यहाँ टैक्स भी मैंने सही लिखा है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैट पब्लिक, यानी कि आपने अपनी पब्लिक के हिसाब से वीडियो बनाया है। दोस्तों आपको पता होगा कि जितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं वो आपको यही सजेस्ट करते हैं, यही बताते हैं वीडियोज़ में कि आप अपनी ऑडियंस के हिसाब से वीडियो बनाएं, यानी कि जो आपकी ऑडियंस को पसंद है आप उसी हिसाब से वीडियो बनाएं, ना कि ऐसा वीडियो बनाएं कि आपके ऑडियंस को पसंद नहीं है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैट पब्लिक में भी मेरा टिक आ रहा है, यानी कि मैंने बिल्कुल पब्लिक के हिसाब से ही वीडियो बनाया है।
अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि added one tag in title, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया है कि आप अपने वीडियो में टैग्स के हिसाब से ही टाइटल लगाएं। जबकि दोस्तों आप भी अपने वीडियो में जब भी आप टैग्स लगाते हैं या फिर टाइटल लगाते हैं तो उसे सेम रखने की कोशिश करें। यानी कि अगर आप कोई एक टाइटल लगाते हैं कि how to complete one K subscriber in ten days, तो दोस्तों उसी तरीके के टैग्स आपको टैग्स में भी लगाने हैं। यानी कि दोस्तों टाइटल भी वही आपका रहना चाहिए और टैग्स भी वही होना चाहिए। इससे दोस्तों आपके वीडियो वायरल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब दोस्तों इसके थोड़ा सा हम स्क्रॉल डाउन और कर लेते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं added one tag in description, यानी कि दोस्तों अगर जो चीज़ आपने टाइटल में लगाया वो आपको डिस्क्रिप्शन और टैग्स में भी लगाना है। यहाँ पे आपको साफ साफ लिखा हुआ आ रहा है कि add some keyword tags in the description of your video, specially in the first few line, it help YouTube to understand what your video is about. यानी कि दोस्तों ये इसमें ये बोल रहा है कि अगर आप अपना टाइटल का एक टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन में लगा देंगे तो इससे YouTube जो है आपकी वीडियोस को वायरल करने में आसानी हो जाएगी। और आप यहाँ पे देख सकते हैं the first few line, यानी कि शुरू में जब आप टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन लगाते हैं तो वहाँ पे आप ज़्यादातर कोशिश करें कि आप एक टाइटल, जो टाइटल में आपने लिखा है वही टाइटल आप डिस्क्रिप्शन में भी लगाएं और टेक्स्ट में भी लगाएं। इससे भी दोस्तों आपके वीडियो वायरल हो सकती है। अब दोस्तों इसके थोड़ा सा नीचे आ जाता है लिंक इन डिस्क्रिप्शन, यानी कि दोस्तों आपको अपनी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में लिंक देना है। मान लीजिए अगर आप अमेज़ॉन का काम करते हैं या अमेज़ॉन का लिंक देना चाहते हैं तो अमेज़ॉन का आप लिंक दे सकते हैं, वरना दोस्तों आप अपनी वीडियोस का भी यहाँ पे लिंक दे सकते हैं। अब दोस्तों इसके नीचे आ जाते हैं तो इसके नीचे आपको यहाँ दिख रहा है हैश टैग इन डिस्क्रिप्शन, यानी कि दोस्तों मैं आप, आपको दिखता होगा कि हैश Sharukh tech, हैश जो से भी टाइटल होता है उस हिसाब से मैं हैश टैग लगाता हूँ। तो दोस्तों आपको अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैश टैग भी लगाना, इससे भी जो आपकी वीडियो है वो भी उसके भी वायरल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि Vidiq हमें कितना हेल्प करता है हमारी वीडियोस को रैंक करने में, हमारी वीडियोस को वायरल करने में। तो मैं आप लोगों को प्रेफर करूंगा कि आप लोग भी Vidiq ऐप्स का इस्तेमाल करें। जितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं वो ज़्यादातर Vidiq ऐप्स का इस्तेमाल करते हैं। बहुत कम ऐसे यूट्यूबर्स होते हैं जो आप लोगों को इसकी मुकम्मल डिटेल बताते हैं, क्योंकि दोस्तों उनकी जितने भी वीडियो वायरल हो रही होती है वो इसी ज़रिए यानी कि Vidiq और ट्यूब बडी के ज़रिए ही वायरल हो रही होती है, भले उनके चैनल में वन मिलियन सब्सक्राइबर हो या फिर टू मिलियन हो या फिर एक लाख सब्सक्राइबर हो। जितने भी यूट्यूबर्स हैं वो ज़्यादातर Vidiq और ट्यूब बटी का इस्तेमाल करते हैं। अब दोस्तों यहाँ तक का आपको समझ में आ गया होगा। अब हम इसके कीवर्ड्स के तरफ चलते हैं, यानी कि दोस्तों इसके जो मैं आपको बताया कंपटीशन भी ये बताता है कितना है, आपको इस टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहिए या नहीं। तो चलिए दोस्तों अब उस तरफ देख लेते हैं। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक का समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे पे आइकन शो हो रहा होगा रिसर्च के नाम से। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं रिसर्च, सिंपली आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई देगा इंटर आ कीवर्ड। तो दोस्तों आपको सिंपली इसमें जाना है और यहाँ पे सर्च करना है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने कितने सारे कीवर्ड सर्च किए हुए हैं और उसी हिसाब से मैं अपनी YouTube की वीडियोस को बनाता हूँ इसी के ज़रिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली लिखना है कि how to complete subscriber. मान लीजिए आप कोई सा भी एक कीवर्ड्स लिख सकते हैं यहाँ पे how to increase followers on Instagram, मान लीजिए मैं एक यही कीवर्ड को सर्च करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पूरा ओवरऑल जो हमारा वॉल्यूम है और कंपटीशन है, ये दोनों हमें बता देगा। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कंपटीशन और वॉल्यूम, वॉल्यूम आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 69 है, यानी कि बहुत ज़्यादा ये वीडियो सर्च हो रही है और कंपटीशन इसमें बहुत ज़्यादा हाई है, यानी कि इसमें कंपटीशन में ज़्यादा हाई है। अगर आप इससे रिलेटेड वीडियो बनाएंगे तो आपकी वीडियो वायरल के होने के चांस कम है। अगर दोस्तों आप यहाँ पे वॉल्यूम तो इसका ज़्यादा है, आप इसमें वीडियो बना सकते हैं, लेकिन दोस्तों जो बड़े क्रिएटर्स हैं उनका ज़्यादातर चैनल रैंक करेगा और उनकी वीडियो रैंक करेगी, क्योंकि दोस्तों आपको तो कोई जानता नहीं है और आपकी वीडियो काफ़ी नीचे रैंक करेगी। अब दोस्तों इसके बाद हम आ जाते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे ओवरऑल स्कोर में जब आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे तीन तरीके के ऑप्शन दिखाई देंगे। ओवरऑल स्कोर जो हमें ये बता रहा है इधर पे कि how to get Instagram follower 46% search है, how to increase followers on Instagram 2020 34% search है, how to increase follower on Instagram 2021 44% search है। अब दोस्तों सिंपली मैं पहला वाला ले लेता हूँ, how to get Instagram follower. अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें भी कंपटीशन हाई है और वॉल्यूम इसका पहले वाले से थोड़ा सा कम है। अब दोस्तों आपको यहाँ तक का समझ में आ गया होगा कंपटीशन और वॉल्यूम के बारे में। अब दोस्तों इसके बाद हम फिल्टर में जाके यहाँ से इसके सर्च वॉल्यूम को देख सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा सर्च वॉल्यूम है सेकंड वाले नंबर के, कि how to increase follower on Instagram, जो कि मैंने पहले कीवर्ड सर्च किया था, तो इसमें 2,54,031 इसमें सर्च वो हैं। तो दोस्तों आप अगर इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बता देगा कि इसमें कंपटीशन कितना है और वॉल्यूम कितना है, जैसे कि मैंने आपको भी पहले बताया है। इसके बाद हम आ जाते हैं कंपटीशन में। तो कंपटीशन दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये दोनों में सबसे ज़्यादा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाई हाई लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं how to increase follower on Instagram 2021, इसमें मीडियम है। तो दोस्तों इसे हम चेक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मीडियम बता रहा है और 43% इसका वॉल्यूम बता रहा है। दोस्तों तो अगर आप इस टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं तो आपकी वीडियो वायरल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी ये मीडियम आए या फिर लो आए और सर्च वॉल्यूम भी ज़्यादा आए तो दोस्तों आप लाजमी इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएं। जिस कैटेगरी से आपका चैनल है आप यहाँ पर जाएँ और यहाँ पर जाके सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर सिंपली मैं एक चीज़ आप लोगों को सर्च करके दिखाता हूँ जिसके ऊपर कंपटीशन बहुत कम है। मैं आप लोगों को यहाँ पे लिख दे लिख के दिखाता हूँ बेस्ट स्क्रीन रिकॉर्डर, ठीक है, best screen recorder for Android. अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कंपटीशन हमारा मीडियम है और वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों इस टॉपिक पर अगर आप वीडियो बनाएंगे तो आपकी वीडियो वीडियो वायरल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। वॉल्यूम आपका 57 है, यानी कि जो ऑडियंस है वो 57% हमारी वीडियोस को सर्च कर रही है इस टॉपिक की वीडियोस को, और कंपटीशन भी इसमें मीडियम है, यानी कि इतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं है। अगर दोस्तों रेड वाले में आता है या फिर ऑरेंज वाले में आता है, डार्क ऑरेंज वाले में, तो दोस्तों आप समझ जाइएगा हाई है। और आप अगर इस टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे, अगर आप छोटे क्रिएटर्स हैं तो आपकी वीडियो वायरल नहीं हो सकती है।
तो दोस्तों आपको पूरी Vidiq की सेटिंग समझ में आ गई होगी कि कैसे आप अपने बेस्ट कीवर्ड फाइंड कर सकते हैं, कैसे आप अपने टॉपिक के हिसाब से अपने वॉल्यूम और कंपटीशन को देख सकते हैं और कैसे आप इसमें कीवर्ड्स और टैग्स लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी Vidiq की कुछ मुकम्मल डिटेल की वीडियो। दोस्तों आपको Vidiq की मुकम्मल तफसील समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों हम चलते हैं टैग यू, यहाँ यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टैग you. So simply अब हम इसे क्लिक करके इसे भी मुकम्मल डिटेल में समझ लेते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो थोड़ी सी लेंथी ज़रूर होने वाली है, लेकिन दोस्तों ये दोनों वीडियो को अगर आप मुकम्मल देख लेंगे तो आपकी वीडियो वायरल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें भी कुछ इसी तरीके से दोस्तों दिखाई देगा आपको फाइंड कॉम्पिटिटर और सजेस्टेड कीवर्ड और गेट टैग्स फ्रॉम URL। यानी कि दोस्तों इसमें सबसे बड़ा फंक्शन यही है कि आप जब किसी बड़े यूट्यूबर्स के कॉपी लिंक करेंगे, यानी कि उनके जो वीडियो से वीडियो की लिंक कॉपी करके यहाँ पे आप लाके पेस्ट कर सकते हैं। पेस्ट करके उनके जितने भी टैग्स हैं, जितने भी जैसे कोई बड़ा यूट्यूबर कोई टैग्स लगाता है तो उनके टैग्स आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे और उससे आप सिंपली कॉपी करके अपने वीडियोज़ के टैग्स में लगा सकते हैं। तो दोस्तों इससे भी आपकी वीडियो वायरल होने के चांसेस भी बढ़े आते हैं और आपको टैग्स भी फाइंड करने में आसानी होता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप सजेस्टेड कीवर्ड को समझ लेते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पे जाके सर्च कर सकते हैं कि सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं। सो सिंपली आप यहाँ पे सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, अब इसे आपको चेक कर लेना। चेक करने के बाद ही थोड़ी सी लोडिंग लेगा। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इतने सारे सजेस्टेड कीवर्ड हमें दे दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सजेस्टेड कीवर्ड हमारे पास कितने सारे आ गए हैं। आप ऊपर देख सकते हैं सजेस्टेड कीवर्ड। तो दोस्तों आप यहां से भी अपने कीवर्ड्स को सजेस्ट कर सकते हैं। सब्सक्राइबर कैसे हाइड करें, सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, 2021 सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं YouTube पर। तो दोस्तों इससे भी आपके वीडियो वायरल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इससे दोस्तों ये फ़ायदा होता है कि आप इस यहाँ से टैक्स को सिंपली ये वाले ऑप्शन में क्लिक करके इसको कॉपी करके अपने वीडियो के टैक्स में डायरेक्ट जाके पेस्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं has already copied all text to clipboard. इससे पहले मैंने इसे कॉपी किया हुआ तो इसलिए नहीं बता रहा। दोस्तों आप सिंपल यहाँ से कॉपी करके अपने वीडियो के टैक्स में जाके इसे पेस्ट कर सकते हैं। इससे भी दोस्तों आपकी वीडियो वायरल हो सकती है। दोस्तों आप यहाँ पे कोई से भी कीवर्ड सर्च करते कीवर्ड सर्च करके आप जाके अपने टैग्स में या फिर डिस्क्रिप्शन में आप कहीं पे भी उसे पेस्ट कर सकते हैं और इससे कोई कॉपीराइट वगैरह क्लेम नहीं आएगा। तो दोस्तों अब इसके बाद हम आ जाते हैं फाइंड कंपटीटर में। फाइंड कंपटीटर में आना और यहीं आपको लिखना है कि सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएँ। तो दोस्तों फाइंड कंपटीटर में आपको आना है और यहाँ पे आपको लिखना है कि इंस्टाग्राम फॉलोवर। सही है, सिर्फ मैं इंस्टाग्राम लिख देता हूँ। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको क्या दिखाई देगा, ये थोड़ी सी लोडिंग ले रहा है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इंस्टाग्राम जैसी मैंने लिखा तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं न्यू ट्रेंडिंग इंस्टाग्राम रील्स, और आप इसके साइड करेंगे तो यहाँ पे इतना सारा कुछ लिखा हुआ आ जाएगा इंस्टाग्राम बिगनर ट्यूटोरियल। और दोस्तों आपको ऊपर उस चैनल का वीडियो भी शो होगा जिस चैनल का ये आपको कीवर्ड फाइंड करके दिया है। तो दोस्तों इस तरीके से भी आप यहाँ से भी कीवर्ड्स लगा सकते हैं और Vidiq apps का भी मैंने आपको मुकम्मल ट्यूटोरियल बता दिया, वहाँ से भी आप कीवर्ड्स लगा सकते हैं, टैग्स लगा सकते हैं और आपको याद रहे दोस्तों, जो आप टाइटल में लिखते हैं वो आप डिस्क्रिप्शन में भी लिखें और टैक्स में भी लिखें, इससे भी दोस्तों आपके वीडियो वायरल होने के चांसेस भी बढ़े आते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ Vidiq ऐप्स की और हैश टैग यू ऐप्स की मुकम्मल ट्यूटोरियल वीडियो। उम्मीद है आपको ये पूरी वीडियो समझ में आ गई होगी। वीडियो अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दिएगा, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो, इतनी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए YouTube से रिलेटेड ऐसी ही वीडियोज़ देखने के लिए। तो मिलते हैं एक और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।